क्रिमिनल है, बदमाश है, उस पर सरकार नकेल कस रही है और प्रशासन भी हमारी उसमें मदद, प्रशासन नकेल कस रही है, उसमें सरकार का आदेश। कुमार जी का नाम आता है और तेजस्वी प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव जी का नाम आता है तो ये लोग तिलमिला जाते हैं। और यूपी में अगर शुरुआत कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है।
नमस्कार, आप news4nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद के वरिष्ठ नेता bhai virendra। इन दिनों bihar में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के काफ़ी हाय तौबा मचा हुआ है। विपक्ष का कहना है कि सरकार से संभल नहीं रहा है, शासन प्रशासन कुछ भी हो, कैसे देख रहे हैं?
विपक्ष का काम है विरोध करना और सरकार का काम है काम करना। सरकार अपने बलबूते पर काम कर रही है और शासन प्रशासन ढंग से चलाया जा रहा है और जहां भी गड़बड़ियां हैं उस पर कार्रवाई की जा रही है। जो भी क्रिमिनल है, बदमाश है, उस पर सरकार नकेल कस रही है और प्रशासन भी हमारी उसमें मदद, प्रशासन नकेल कस रही है, उसमें सरकार का आदेश है।
ये भी आरोप है Nitish Kumar को पर लगाया जा रहा है कि Nitish Kumar bihar में अपराधियों को संरक्षक दे रहे हैं। जिस तरह से जंगल पार्ट, जंगलराज पार्ट टू आ चुका है और वही दौर जो लालू प्रसाद यादव के साथ।
इनके पास कोई मुद्दा नहीं है बीजेपी के पास, और बीजेपी के मुद्दा नहीं रहने के कारण केवल आरोप प्रत्यारोप लगाकर राजनीति नहीं कर सकते हैं। जनता में कहीं इनका bihar में कहीं भी पूछ नहीं है। जब अपना पद और अपना दल का जो स्थिति है वो हिंसकता देख रहे हैं, इसलिए इस तरह का आरोप लगाते हैं। और विपक्ष है, कुछ भी आरोप लगा सकते हैं।
Nitish Kumar बनारस और झारखंड का दौरा करेंगे, रैली करने वाले हैं। बीजेपी का आरोप है कि उनके जो कार्यकर्ता हैं वो शराब पीने जा रहे हैं क्योंकि bihar में शराबबंदी है, इसीलिए उत्साहित हैं।
अब सवाल मैंने कहा ना कि उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, न देश के बेरोजगारों को रोजगार दे सके, न देश में महंगाई पर रोक लगा सके, न किसानों के जो दुगना दाम देना था उपज का वो दे सके, न किसानों के खेतों में पानी दे सके, तो उनके पास मुद्दा नहीं है। bihar यह देश है, दे-, देश में ही सब राज्य है, सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। और जब Nitish Kumar जी का नाम आता है और तेजस्वी प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव जी का नाम आता है तो ये लोग तिलमिला जाते हैं। और यूपी में अगर शुरुआत कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। उनको पूरे देश में घूमना चाहिए और अलग जगाना चाहिए। bihar जब जब अंगड़ाई लेता है देश में परिवर्तन होता है, इसलिए इस bihar ने अंगड़ाई ले लिया है, देश में परिवर्तन होगा।
लेकिन जीतन राम मांझी तो कह रहे हैं कि अब लालू प्रसाद यादव के पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। जिस तरह से यादव को लेकर के कह रहे हैं कि हमारे पास चौदह परसेंट है, लेकिन अब तो बीजेपी उसको, उसका भी काट निकाली और अब bihar में भी क्या करेंगे, एक मुहावरे के जरिए उन्होंने जो है कटाक्ष किया है।
अब सवाल है कि जीतन राम मांझी जी हम लोग के गार्जियन तुल्य हैं, है ना, और कभी कांग्रेस के भी विधायक रहे हैं, अभी पहले फिर जदयू के विधायक बने, उसके बाद अपना वो भी पार्टी बनाए।
और उससे विधायक हैं। हम उन पर टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि बुज़ुर्ग आदमी हैं, गार्जियन तुल्य हैं। लेकिन जीतन राम मांझी के बारे में लोगों का कहना है कि रात में कुछ कहते हैं, दोपहर में कुछ कहते हैं, शाम में कुछ कहते हैं, इसलिए उनकी टिप्पणी पर कोई भरोसा नहीं करता है।
शिक्षक का भी आरोप है कि अब bihar में भले ही वैकेंसियां आ रही है लेकिन शिक्षक को प्रताड़ित किया जा रहा है।
देखिए, जिसका अपना मांग है नहीं पूरा होने पर लोग यही काम करते हैं। सरकार मुस्तैदी से bihar में शिक्षा का सुधार के लिए काम कर रही है और सरकार एकदम सजग है इस मामले में कि शिक्षा का सुधार हो।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था राजद विधायक और वरिष्ठ नेता हैं bhai virendra, जिन्होंने कहा कि bihar में तमाम चीज़ों पर जो है सरकार की नज़र है, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर हो या फिर शिक्षक का मामला हो, इन तमाम चीज़ों पर सरकार गंभीर होकर के काम कर रही है। आने वाले समय में जो भी जिनके आरोप हैं, जो भी जिनका मांग है, उस पर भी सरकार जो है कुछ न कुछ एहतियात कदम उठाएगी। इस पर बस इतना ही। बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।